Hello my dear students and how are you all. कैसे हैं भाई आप सब लोग? CHSL की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी, मैं समझ सकता हूँ। एग्जाम पास आते जा रहा है, थोड़ा सा लगता है फीलिंग आ जाती है कि भाई कुछ बढ़िया सा हो जाए, हम कुछ बढ़िया सा एग्जाम्स में कर पाएँ। तो मैं आपको बताऊँ कि आपकी जो तैयारी चल रही है उसके साथ साथ आपको पता है ना, जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स होते हैं उनको सॉल्व करना बहुत बेनिफिशियल होता है। और अगर आप लास्ट ईयर का कुछ एक्सपीरियंस देखें, कुछ सालों के पेपर यदि आप कंपेयर करें तो आपको समझ आएगा कि ऑलमोस्ट पेपर कहीं ना कहीं इन प्रीवियस ईयर के पेपर से ही बना हुआ है, मतलब इनके आसपास से ही क्वेश्चंस आते हैं। अब मैं राम का मोहन हो जाना या मोहन की जगह सोहन लिखे आ जाना या वर्ब कम का गो हो जाना, ये तो कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है, ठीक है, ऐसा तो होता रहेगा। तो चलो इसी सीरीज़ को शुरू करते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि प्रीवियस ईयर पेपर आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और हम एक एक मॉक टेस्ट आपको सॉल्व करवा रहे हैं, सारे मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे वन बाई वन, आप सारे पेपर्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है बेटा, चार बजे वाली शिफ्ट का हुआ था, पच्चीस पाँच को एग्जाम कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो ये पेपर आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं, आपको बस ये देखना है कि क्वेश्चंस का लेवल क्या है, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ही आपका वोकैब से शुरू होता है। फर्स्ट क्वेश्चन कहा गया I storm in the in a tea cup. बेटा टी कप के अंदर स्टॉर्म आ जाना, स्टॉर्म मतलब समझते हो तूफान आ जाना, I storm in a tea cup. तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? टेस्टी टी, बहुत बढ़िया टी मिल जाना। The tea in which spices are added, बहुत सारे मसाले डाल के टी बनाएंगे, मसाले बहुत सारे हैं। A lot of anger and worry about trivial things, छोटी छोटी बातों पे बहुत ज़्यादा नाराज़गी जाहिर कर देना। And to enjoy tea during a storm, तूफान में बैठ के चाय के आनंद लेना, ठीक है। ये तूफान में बैठ के चाय कौन आनंद लेता होगा, सोचने वाली बात है। तो क्वेश्चन आता है, हमने कहा है बच्चे I storm in a tea cup, मतलब है टी कप में स्टॉर्म खड़ा हो जाना, तूफान। अब टी कप में छोटी सी चीज़ें होती हैं तो छोटी सी चीज़ों से तूफान आ जाना, यानी कि छोटी बातों को बहुत बढ़ा चढ़ा के कह देना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका सी होगा। बढ़िया से समझ आया होगा पहला क्वेश्चन, याद भी रहेगा। तो वोकैब को याद भी करना है, चीज़ों को यूटिलाइज करना है, पेपर में भी क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं, आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिलती जाएगी हर क्वेश्चन की कि क्या आंसर होगा। ग्रामर के क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन होंगे तो ठीक से उसे यूज़ करते जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, I was look forward to helping you complete the project. क्या आंसर होगा बच्चे? I was look forward to helping you complete the project, ठीक है। जैसे जल्दी जल्दी आंसर दो, ठीक है, आपके पास थोड़ा सा समय है, फटाफट बताएं। लुक फॉरवर्ड हेल्पिंग होगा, लुक फॉरवर्ड टू हेल्पिंग होगा, लुक फॉरवर्डिंग टू हेल्प्स होगा, या लुक फॉरवर्डिंग टू हेल्पिंग होगा, ठीक है। देखो समझो, सेंटेंस जब मैंने देखा तो मुझे समझ आ गया ये गलत। तो दूसरी बात, अगर ये गलत नहीं भी है, मानो ये करेक्ट भी है, तभी भी मुझे आंसर ऑप्ट करना होगा, क्योंकि यहाँ नो इंप्रूवमेंट नहीं दिया गया है। भाई नो इंप्रूवमेंट होता तो मैं कहता ये सही है गलत है, पहले तो गलत है, पर अगर नहीं भी होता, गलत नहीं होता, सही होता, तभी मुझे कोई ना कोई ऑप्ट करना था, ठीक है। तो अब मैं अगर यहाँ से देखना शुरू करूँ तो लुक फॉरवर्ड हेल्पिंग कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होती है। लुक फॉरवर्ड टू आपका प्रॉपर फ्रेज होती है जिसके बाद में आईएनजी फॉर्म आती है, आंसर हो सकता है। टू के बाद कभी वर्ब के अंदर एस और एस नहीं लगाते हो, टू के बाद कभी आईएनजी फॉर्म नहीं आती है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर बी होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर बेटा क्या होगा? बी यहाँ करेक्ट आंसर होगा। Look forward to helping will be the correct answer. ये आप मार्क करेंगे। आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट समझते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, select the incorrectly spelled word. यहाँ कौन सी स्पेलिंग कर इनकरेक्ट होगी? लेवरेज की बेटा, या ऑसिलेट की, बॉनफायर की, या एनश्यू की? आंसर बताएं क्या आंसर होगा। आंसर मार्क करो फटाफट, आंसर मार्क करो, ठीक है। देखो समझ आ रहा होगा, लेवरेज बिल्कुल सही लिखा गया। ऑसिलेट में डबल एल आता है, ऑसिलेट मतलब डबल आता आता है पोजीशन के लिए कि कोई चीज़ अपनी पोजीशन में वापस आ जाती है, उसके लिए हम ऑसिलेट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो डबल एल आता है, ये स्पेलिंग गलत है, आप देख सकते हैं। ऑसिलेट की spelling O S C I double L E T ही होती है। It is a verb which means to move बेटा, रिपीटेडली मूव करना अपनी पोजीशन से वहाँ फिर वापस आ जाना, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, the tie complements the shirt, the shirt he is wearing, ठीक है। The tie complements the shirt he is wearing. अब आपको बताना है डिनोटेशंस। बेटा डिनोटेशंस का मतलब होता है कि इस वर्ड का क्या सबसे अच्छा सब्सटीट्यूट हो सकता है, ठीक है। आपको ये बताना है कि क्या इस वर्ड का सबसे अच्छा सब्सटीट्यूट हो सकता है। जल्दी से आंसर मार्क करेंगे, ठीक है। देखो समझाते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। पहली बात तो ये होता है कि दो कॉम्प्लीमेंट होते हैं, एक होता है C O M P L E M E N T complement, ये लिखा ही हुआ है। इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ पूरक है, ठीक है। और एक होता है C O M P L I M E N T complement, ये क्या होते हैं? ये होते हैं हमारे विशेस, ये आता है विशेस के लिए, ठीक है। तो दो कॉम्प्लीमेंट होते हैं, एक पूरक होता है और एक आता है विशेस के लिए, बिल्कुल सही है। अब क्वेश्चन आता है कि जो टाई है वो कौन सी वाली है? बेटा पूरक है, बहुत बढ़िया से पूरक है शर्ट के साथ में, ठीक है। तो अब इसमें क्या आंसर होगा? डिसएरे अलग होना होगा, रेलीगेट्स होगा, या फिर मैचेस होगा। तो देखो सीधा सीधा वर्ड लिखा है मैचेस, यानी कि बहुत अच्छे से मैच करती है, उसके साथ में मिल जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा बच्चे आपका सी, करेक्ट आंसर होगा आपका सी, मैचेस होगा, क्योंकि हम समझ पा रहे हैं कि कॉम्प्लीमेंट को कैसे यूज़ किया गया है, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है साथ में मिले होना। नेक्स्ट आ जाओ, आपको दिया गया बेटा ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच का क्वेश्चन है। He said it has been raining since last night. आपको बताना है कि अगर ये डायरेक्ट है तो इसका इनडायरेक्ट क्या होगा और इनडायरेक्ट है तो इसका डायरेक्ट स्पीच क्या होगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जैसे ये लिखा गया डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, आपको एक तरीका बताया गया है कि जब आपका बाहर वाला सेंटेंस पास्ट में हो तो अंदर वाला पास्ट में होगा, ये बात क्लियर हो गई है। दूसरी बात क्या क्या चेंज हो सकता है, जैसे यहाँ हैज़ लिखा गया तो इसका तो हो जाएगा बेटा हैड, इतना तो समझ आ रहा है पास्ट बनाना है। और क्या चेंज होगा, रेनिंग चेंज होगा, सिंस लास्ट नाइट चेंज होगा, यानी कि अगर देखा जाए तो कुछ माइन्यूट से चेंजेस होने वाले हैं, उन चेंजेस के भी यहाँ पे क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक। हमने कहा he said that it had been raining, तो अगर मैं देख पा रहा हूँ तो हैड बीन रेन्ड हो गया बेटा, हैड रेन्ड हो गया, जबकि वहाँ बीन था तो ये आंसर नहीं हो सकता है, ठीक है। यहाँ देखते हैं had been raining since the night before, ये आंसर हो सकता है। He said that it had been raining since yesterday, ये आंसर देखते हैं। और he said that it is raining, तो ये आंसर नहीं होगा। अब इन दोनों में से क्या कंपेयर होगा, यहाँ क्या आ गया बेटा, येस्टरडे आ गया, वही लास्ट नाइट है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, बी होगा। द नाइट बिफोर में आपको इसको चेंज करना होगा। येस्टरडे को किसमें चेंज करेंगे, द नाइट बिफोर, यानी कि पहली रात, पिछली रात में बारिश हो रही थी, तो करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे, देखो क्या है। नेक्स्ट कहता है his finicky attitude was the main cause of the conflict, ठीक है। देखो मैंने आपको क्या बताया था कि होता यह है कि कभी कभी हम क्वेश्चंस को अगर ढंग से पढ़ें तो क्वेश्चंस के अंदर उसके आंसर्स भी मिल जाते हैं। जैसे क्या लिखा गया है, हिज फिनिकी एटीट्यूड, उसका जो फिनिकी एटीट्यूड है, अब मुझे नहीं पता कि फिनिकी पॉजिटिव एटीट्यूड है या फिनिकी नेगेटिव एटीट्यूड है, ठीक है। Was the main cause of the conflict. अब अब एक बात बताओ, अगर आपके एटीट्यूड की वजह से हमेशा कॉन्फ्लिक्ट या झगड़ा खड़ा होता है तो आपका एटीट्यूड पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा? तो देखो इन जनरल अगर हम बात करें तो इन जनरल तो बात सही है कि सर नेगेटिव एटीट्यूड ही होगा, पॉजिटिव तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है, नेगेटिव ही होगा। अब जरा वर्ड्स पे नज़र डालते हैं। मैस कैसा है बेटा, एक नेगेटिव वर्ड है, ठीक है, फसी एक नेगेटिव वर्ड है, ठीक। इंडोलेंट मतलब किसी काम में इंटरेस्ट ना लेना, हेस्टी तेज होगा, नर्वस मतलब नर्वस जान, नर्वस हो जाना, किसी चीज़ को एग्रेसिवली ना कर पाना, ठीक है, तो तो बिल्कुल नहीं हो सकता, हेस्टी जल्दबाजी में नहीं हो सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, फसी ही तो मिला, ठीक है। इंडोलेंट मतलब एकदम शांत पड़े रहना होता है, इनएक्टिव हो जाता है, तो करेक्ट आंसर आपका फसी होगा, बिल्कुल समझ आ गया होगा। अब मिला के देख लो, आराम से देख लो, सारे वर्ड्स की एक्सप्लेनेशन है भाई। फिनिकी आपको समझ आ गया, एडजेक्टिव है, डिफिकल्ट टू प्लीज होता है, फसी झगड़ालू होगा, ठीक है, इंडोलेंट मतलब showing the no real interest और एफर्ट, कोई इंटरेस्ट शो ना करना, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, ये कहता है she bought the fine cloth in the store. तो आपको बताना है कि जो फाइन वर्ड है इसको किससे रिप्लेस करें, मोर फाइन से, फाइनेस्ट से, मोस्ट फाइन से या फाइनर से। आंसर बताएं क्या आंसर होगा, करो भाई। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर मार्क करें, क्या आंसर होगा, करो।
जल्दी आंसर मार्क करो, ठीक है। देखो सेंटेंस देख के हमें क्या समझ आया, सेंटेंस देख के हमें ये समझ आ रहा है कि शी बॉट, उसने खरीद लिया the fine cloth in the store, जो फाइन क्लोथ है स्टोर में। अब स्टोर का फाइन क्लोथ समझ लिया तो, तो सेंटेंस समझ ही नहीं आ रहा है कि फाइन का मतलब क्या है। दूसरी बात सुन लो एक और, अगर मैं कह दूं चलो या सर उसने स्टोर से फाइन क्लोथ खरीद लिया, सेंटेंस सही है मान लेते हैं। अगर हम इसको सही मान भी लें तो हमारे पास नो इंप्रूवमेंट नहीं है, और अगर नो इंप्रूवमेंट नहीं है तो बात समझ आ गई, चेंज तो करना ही पड़ेगा। अब चेंजेस करने के लिए ग्राउंड्स देखते हैं। जैसे पहला है मोर फाइन, तो अगर मैं मोर फाइन कंपेरेटिव मान भी लूँ तो इसके बाद में दैन आना चाहिए, तो there should be another cloth, ठीक है, जो नहीं है। अगर मैं फाइनर कहता हूँ तो सेम प्रॉब्लम है, तो ये तो दोनों हट गए। अब बचा फाइनेस्ट या बेटा मोस्ट फाइन, तो मोस्ट फाइन नहीं होगा क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री होती है fine, finer and the finest, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, finest will be the correct answer. तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, तो ये देखना होता है। अब क्वेश्चन में अगर देखो नो इंप्रूवमेंट दिया जाए तो इस क्वेश्चन का आंसर नो इंप्रूवमेंट भी हो सकता था, ठीक है, लेकिन अगर नो इंप्रूवमेंट नहीं है तो ये समझने वाली बात है कि क्वेश्चन का आंसर फिर क्या बनेगा, finest will be the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। बताएं, एक वर्ड होता है प्रिमिटिव, सुना होगा, बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में, प्रिमिटिव। इसका अपोजिट आपको बताना है, एंटोनिम्स बताना है। टेक्निकल होगा, रेशियल होगा, सोफिस्टिकेटेड होगा या एग्रीकल्चरल होगा। बताओ क्या आंसर होगा, करो आंसर, करो आंसर, जल्दी से आंसर मार्क करो क्या होगा, ठीक है। देखो आ जाओ, प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है बेटा, जो प्रिमिटिव होते हैं वो पुराने होते हैं, रिलेटेड टू द ओल्ड होता है ना, पुराने हैं, ठीक है, प्रिमिटिव हैं। अब इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, टेक्निकल तो कोई मतलब ही नहीं है, रेशियल नहीं होगा, ये तो लड़ने वाले होते हैं, रेस की बात करते हैं, और एग्रीकल्चर नहीं होगा, तो बचा क्या बेटा, सोफिस्टिकेटेड, ये नियरेस्ट आंसर होगा। प्रिमिटिव मतलब ओल्ड हैं, अनसिविलाइज्ड हैं, लेकिन अभी के लोग जो हैं वो कैसे हैं, सिविलाइज्ड हैं, सोफिस्टिकेटेड हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा बेटा सी, सोफिस्टिकेटेड आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। One day I was handed a One day I was handed a few volumes of new literature unlike anything I had ever read before and so as to make me utterly forget my hopelessness. भाई बताओ क्या आंसर होगा इस सेंटेंस का आंसर। थोड़ा सा सेंटेंस बड़ा है, इसके अंदर ही लिखा गया है, सोच के आंसर देंगे, क्या आंसर होगा, करो भाई जल्दी से, फटाफट से आंसर मार्क करो। इस क्वेश्चन का आंसर इसके अंदर ही लिखा गया है, अगर ध्यान से देखोगे तो आंसर जरूर मिल जाएगा, ये बिल्कुल श्योरिटी है। बताओ क्या आंसर होगा, करो फटाफट से।
ओके, देखो कैसे मिल जाता है बेटा क्वेश्चन के आंसर, अंदर ही आंसर देखते हैं, देखें समझो। One day I was handed a few volumes of new literature, दिया गया, अनलाइक एनीथिंग, दूसरों से अलग, आई हैड एवर रेड, जो मैंने कभी पढ़ा था बिफोर, एंड सो एज, मतलब जो भी है बीच में एडजेक्टिव आएगा, to make me utterly forget my hopeless state, मतलब जो क्या था वो मेरी जो होपलेस स्टेट है, नेगेटिव स्टेट है, पूरी तरीके से भुला देता है। तो वो कौन सा लिटरेचर होगा जो आपकी फॉरगेटफुलनेस या होपलेसनेस है उसको भुला देता है? तो समझ तो आ रहा है कि ये नेगेटिव नहीं पॉजिटिव लिटरेचर होगा। भाई अगर मोटिवेटेड बुक्स पढ़ेंगे या ऐसी बुक्स पढ़ेंगे जिनमें मोटिवेशन है तभी तो आप पॉजिटिव रहेंगे, वरना तो आप नेगेटिव हो जाएंगे, ठीक है। तो आंसर ये आता है कि यहाँ पॉजिटिव वर्ड आना चाहिए। रिपेलिंग पीछे हटा देना नेगेटिव वर्ड है, कैप्टिवेटिंग पॉजिटिव वर्ड है, अपनी तरफ खींच लेना, बोरिंग नेगेटिव वर्ड है, अनरियलिस्टिक नेगेटिव वर्ड है, तो एक ही तो पॉजिटिव है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Captivating will be the correct answer, captivating will be the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट बताएंगे। आ, बेटा tell upon, select the most appropriate meaning of the given idiom. Tell upon क्या आंसर होगा? To strike hard, to advise someone, to affect adversely या टू राइट डाउन। क्या आंसर होगा? आंसर मार्क करो, जल्दी से बताओ बच्चे क्या आंसर होगा, करके दिखाओ। करें भी क्वेश्चन का आंसर, आ जाओ। That is to affect adversely will be the correct answer बेटा। टेल अपॉन का मतलब होता है टू अफेक्ट एडवर्सली, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। नेक्स्ट है they bestow upon him whatever he wishes, they bestow upon him whatever he wishes, intensify होगा, गिफ्ट होगा, डिनाई होगा, क्लासीफाई होगा। तो बेस्टो करना होता है दे देना, इसका आपको अपोजिट बताना है। तो इंटेंसिफाई करना होगा, गिफ्ट कर देना, डिनाई करना है, क्लासीफाई कर देना। जैसे भगवान आपको आशीर्वाद देता है तो उसको आप बेस्टो करना कहते हैं कि भगवान ने आपको आशीर्वाद दिया, बेस्टो करना कहते हैं। अब एक बात बताओ, बेस्टो माने देना होता है तो इसका अपोजिट क्या होगा? इंटेंसिफाई होगा, गिफ्ट होगा, डिनाई होगा, क्लासीफाई होगा। इंटेंसिफाई भड़का देना होता है, गिफ्ट माने देना, उसका सिनोनिम बन जाएगा। क्लासीफाई कर देना, चीज़ें को अलग अलग कर देना, तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? शुड बी डिनाई। मना कर दिया गया भी आपसे मना कर दिया गया, ये नहीं मिलेगा, तो deny will be the correct answer. बढ़िया, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट है the study of population and its dynamics. भाई वो एक स्टडी होती है जिसमें हम बताते हैं कि इंडिया में कितने लोग हैं, ठीक है ना, कितनी पॉपुलेशन है और उसके डायनेमिक्स क्या है, कैसे बढ़ रही है, कैसे घट रही है, उसको क्या कहते हैं? डेमोक्रेसी कहते हैं, डेमोग्राफी कहते हैं, या डिसग्राफिया कहते हैं, या डर्मेटोलॉजी कहते हैं। फटाफट बताओ क्या आंसर होगा। अब पॉपुलेशन के रिलेटेड वर्ड क्या होता है भाई? पॉपुलेशन के रिलेटेड वर्ड होता है डेमो, ये सबको पता है, D E M O, demo, इसे से बना है डेमोक्रेसी। तो डेमो कहाँ का आ रहा है? यहाँ आ रहा है बेटा, यहाँ आ रहा है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो करेक्ट आंसर इन दोनों में से होगा। डेमोक्रेसी प्रजातंत्र होता है, डेमोग्राफी, ग्राफी माने क्या होता है? ग्राफी माने होती है स्टडी। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? बी करेक्ट आंसर बन जाएगा, बी करेक्ट आंसर बन जाएगा। इसको मार्क करते हैं।
ओके, नेक्स्ट बताएंगे, the roof the weight of the snow, the roof the weight of the snow, क्या आंसर होगा? The roof collapsed under the weight of the snow, collapsed to, collapsed with, collapsed for, क्या आंसर होगा बताएं बच्चे। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, सोचने लायक क्वेश्चन है कि करेक्ट आंसर क्या हो सकता है। फिलर देना है कि जो छत है वो नीचे गिर गई, ठीक है, the weight of the snow, तो उसके ऊपर किसका वेट था? स्नो का वेट था। तो क्या लिखेंगे? कॉलेप्स्ड अंडर, नीचे दब गई बेटा उसके नीचे, कॉलेप्स टू हो जाएगा, विद हो जाएगा, फॉर हो जाएगा। तो कंफ्यूजन कहाँ है बताते हैं। कंफ्यूजन है विद को लेके कि सब विद होना चाहिए, कॉलेप्स विद साथ में, साथ में नहीं डी, वो आइस के अंदर, स्नो के अंदर दब के गिरी है, ऐसा नहीं कि उसके साथ में गिरी है, ठीक है, दोनों चीज़ें साथ साथ नहीं गिरे, तो करेक्ट आंसर अंडर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट आ जाओ। एक्सप्लेनेशन आपको परफेक्ट मिलती जाएंगी, पढ़ते रहेंगे। Select the incorrectly spelled word, कौन सी स्पेलिंग यहाँ गलत लिखती है, लिखी आपको जल्दी से देख के बताओ, बोलेंगे नहीं, अगर मैंने बोल दिया तो आपको पता ही चल जाएगा क्या होगा, ठीक है, बताओ, करो भी आंसर क्या होगा। हाँ भाई बड़ा सीधा सा है, मिमिक्री की स्पेलिंग गलत है, सुना होगा खूब वर्ड, मिमिक्री की स्पेलिंग गलत है, M I M I C R Y होती है मिमिक्री, ठीक है, स्पेलिंग गलत है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट वर्ड है बच्चों, Don Quixote was written by Miguel Cervantes, क्या आंसर होगा बताएं बच्चे। आपको करना क्या है, आपको बताना है इसका एक्टिव या पैसिव वॉइस, ठीक है। तो डॉन क्विहोटे बुक का नाम है, ठीक है, that is was written by Miguel Cervantes, बेटा क्या होगा सेवेंटीज, तो क्या आंसर होगा इसमें से देख के बताओ, जल्दी से आंसर मार्क करो, फटाफट आंसर बताओ, ठीक है। देखो डॉन क्विहोटे नाम है बुक का, ठीक है, ये written by this one writer का नाम हो गया। अब जो वॉज रिटन है, अगर मैं इसको लिखूं सेकंड फॉर्म क्या होगी, रोट होगी, बात खत्म होगी, ये इसकी सेकंड फॉर्म हो जाएगी। तो मिला देते हैं, देखते हैं, यहाँ वॉज राइटिंग है, ये आंसर नहीं हो सकता है, तो एक्टिव वॉइस ही लिखा गया, एक्टिव वॉइस ही लिखा गया, लेकिन कॉन्टिन्यूस है, टेंस थोड़ी चेंज करेंगे। यहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म में पास्ट इंडेफिनिट आंसर हो सकता है, रिटन हैड रिटन परफेक्ट है, आंसर नहीं हो सकता है, हैज रिटन टाइम भी चेंज नहीं होता, आंसर नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, बी करेक्ट आंसर होगा बेटा, करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पे बी, ठीक है, ये मार्क करेंगे।
नेक्स्ट है आपके लिए the trainee performed the task with extreme ease. The trainee perform the task with extreme ease. जो अंडरलाइन सेक्शन लिखा गया द एक्सट्रीम ईज, अगर मैं इसको रिप्लेस करूँ तो इसका सिनोनिम क्या होगा, यानी कि इसका मीनिंग क्या होना चाहिए? At the eleventh hour, call it a day, swan song या अ पीस ऑफ केक, ठीक है। सोच के बताओ क्या आंसर होगा। कोई अपोजिट नहीं पूछा गया, एंटोनिम्स नहीं पूछा गया, सिनोनिम पूछा गया। देखो पहला है एट द अलेवेंथ आवर, क्या होता है बेटा? एट लास्ट मोमेंट, अंतिम क्षण में, बिल्कुल आखिरी टाइम पे लास्ट मोमेंट होगा। कॉल इट अ डे, इसका मतलब होता है बेटा गुड नाइट समझ लो, या last last time of the day लिख सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल last time of the day है। When you are retire to bed तब कहते हैं कॉल इट अ डे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। स्वान सॉन्ग क्या होता है बेटा? लास्ट वर्ड, या तो लास्ट वर्ड्स हो सकते हैं या बेटा वर्क हो सकता है ऑफ अ राइटर। किसी राइटर का जो आखिरी वर्क होता है या आखिरी शब्द होते हैं उसको हम स्वान सॉन्ग कहते हैं। A piece of cake that is called the with extreme ease. बड़ी आसानी से किसी किसी चीज़ को कर देना तो करेक्ट आंसर ये होगा। तो करेक्ट आंसर बेटा डी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, सारे के सारे ईडियम्स को मिला के क्वेश्चन बनाया गया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आ जाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। He has been ex excused by the teacher by the time a formal complaint uh, was for bullying was made, ठीक है। देखो जब आप एरर निकालते हो तो एरर डिटेक्शन अपने आप में सबसे बड़ी बात होती है। मुझे लगता है एरर बहुत बढ़िया होते हैं, ढंग से देखें तो चीज़ें और अच्छी मिल जाती हैं एरर्स के बारे में जब बात की जाती है। तो अगर मैं सेंटेंस में देख पा रहा हूँ कि he has been excused by the teacher by the time a formal complaint for bullying was made, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो तो बेटा यहाँ क्या लिखा गया है, वॉज मेड लिखा गया है, पास्ट में है, ठीक है। और ये हैज़ बीन क्या है, प्रेजेंट में है, तो दोनों सेंटेंस टाइम पे तो ही होंगे। जब ऐसा हुआ होगा तभी ऐसा हुआ होगा, तो ये पास्ट में है तो ये वाला सेंटेंस पास्ट में होगा। तो हम हैज़ का क्या कर देंगे बेटा, हैड कर देंगे। तो करेक्ट आंसर किस पार्ट में होगा, डी पार्ट में होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर किस पार्ट में होगा, ये बच्चे हमारा डी पार्ट में होगा, ठीक है। यहाँ मार्क करेंगे। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट देखो, the mother's tired and बेटा overwrought mind could not process the information of the demise of her family son and she sat like a statue even when her tormentors passed several obnoxious comments, ठीक है। समझो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा दिया गया है, कुछ बच्चों को लग रहा होगा पढ़ के कि सर इसको कैसे ब्रेक करें, कहाँ कहाँ इसमें ढूंढेंगे, लेकिन क्वेश्चन बड़ा है, बहुत आसान है। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं कहता हूँ राम और मैं ये लिख दूँ राम्स, ठीक है, तो बच्चे सीधी बात है ये क्या है, पॉजिटिव है ना, तो इसके बाद में प्लस करके यहाँ कोई ना कोई नाउन तो आएगा ना, ये तो बात समझ आ गई होगी। तो आप यहाँ भी देखो क्या लिखा गया, द मदर्स टायर्ड। तो बेटा द मदर्स टायर्ड कैसे हो सकता है?
ओके, द मदर टायर्ड, तो ये होना चाहिए बेटा, the mother is tired and overwrought, mind could not process, ठीक है। तो द मदर इज टायर्ड नहीं होगा, द मदर वॉज टायर्ड होगा, क्योंकि ये सेंटेंस जो नहीं बेटा, ये वर्ब का क्वेश्चन है, ये वाला नहीं है। तो क्या होगा, वॉज टायर्ड होगा, क्योंकि ये सारा का सेंटेंस किस, किस में बेटा, पास्ट में है। Mind could not process the information, so the demise of her only son and she sat like a statue even when her tormentors passed several obnoxious comments, ठीक है। ये क्वेश्चन है बेटा, वो नहीं है। तो यहाँ सीधी सीधी बात है कि करेक्ट आंसर क्या होगा, was will be the correct answer, क्योंकि यहाँ ये कहा गया है, अगर आप देखें कि जो सेंटेंस है पूरा वो पास्ट में है, तो ये भी वर्ब किस में होगी, पास्ट में होगी, वॉज करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट बताएं, Manoj was living in the city since 1993। ये एक ऐसा क्वेश्चन है, शायद ही कोई ऐसा पेपर होता होगा English का जहां ये क्वेश्चन ना पूछा जाता हो, ठीक है, और बहुत आसान भी है। वॉज लिविंग कॉन्टीन्यूस है और सिंस आपका बताता है टाइम, तो टाइम के साथ हम कभी भी कॉन्टीन्यूस नहीं बनाते हैं, परफेक्ट बनाते हैं, परफेक्ट कॉन्टीन्यूस बनाते हैं। तो परफेक्ट कॉन्टीन्यूस कहाँ है, हैज़ बीन लिविंग में है, ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। देखो ये बच्चों आपका सेंटेंस अरेंजमेंट है, एक बार देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेंदी है, ठीक है, समझते हैं। His mother whose name no one knows is found on the street and dies just after Oliver's birth. बात सीधी सी है, हिज मदर किसकी मदर हमें नहीं पता चला, ठीक है, ओलिवर के बर्थ है, ओलिवर की होगी, इसका जिक्र कहाँ है ये देखते हैं। आफ्टर द अदर बॉयज़ बेटा बुलिंग ओलिवर, इस इंसिडेंट के बाद जब अदर बॉयज़ को बुली करते थे तो बॉयज़ कहाँ हैं ये नहीं पता है। Oliver Twist is born in a work house in nineteen thirties England, ठीक है। Oliver spent the first nine years of his life in a badly run home for young people, young orphans, and then is transferred to a workhouse for adults, ठीक है। समझो बड़ा सीधा सीधा तरीका है जो मुझे समझ आ रहा है, क्या क्या समझ आ रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। सीधी सी बात है, जो सी होगा सी के बाद में डी आएगा, एक बात क्लियर है। और ये जो ए है ना बेटा, ये ए जो होगा, ये जो ओलिवर के बारे में बात करें उसकी मदर के बारे में लिखा गया कि भाई उसकी क्या है, तो डेथ हो गई, तो ओलिवर स्पेंड्स his time, तो कहीं ना कहीं बेटा सी के बाद क्या आएगा, ए आएगा। तो मुझे इतना समझ आ रहा है कि ये सीक्वेंस सी ए डी होनी चाहिए। बी की पोजीशन हम ऑप्शंस को देख के डिसाइड कर लेंगे, आ जाओ बी की पोजीशन हम ऑप्शंस को देख के डिसाइड कर लेंगे, ठीक है, आ जाओ। तो देखो यहाँ सी के बाद डी है, ए बाद में है, बी की पोजीशन पहले है, सी डी ए है, सी के बाद डी है, ये तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता है। और एक है बेटा सी डी बी, ठीक है, ये वाला देखते हैं एक बार मिला के देखते हैं। तो सी तो क्लियर है, यही होगा, ठीक है। सी के बाद D, Oliver spent the first nine years of his life in a badly run home for young orphans and then is, is transferred to a workhouse for adults. बेटा वर्क हाउस जो एडल्ट्स का दिया गया डी में, अगर आप देखें तो आपको समझ आ रहा होगा कि डी के बाद में जो सी है, आ, डी के बाद में क्या है बेटा, डी के बाद में बी, हाँ डी के बाद में जो बी है वो यही बताया गया कि जो लोग थे ना एडल्ट, ये इसको परेशान करते थे। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, करेक्ट आंसर ये वाला होना चाहिए, सी ए डी बी। आप मिलाओ, पहले सी में उसका जन्म हुआ है, ठीक है, ए में क्या कहा गया, उसकी मदर की डेथ हो जाती है, तो उसको क्या होता है अपना टाइम वहाँ बिताना पड़ता है और वहाँ लोग उसको परेशान करते हैं, तो करेक्ट आंसर ये वाला होगा। चलो भाई, यहाँ से शुरू होता है हमारा एक छोटा सा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन यानी कि क्लोज टेस्ट। बेटा क्लोज टेस्ट हर पेपर में आ रहा है, देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार पढ़ लेते हैं और फिर हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ से शुरू है। In terms of education children must receive proper care and schooling. By child marriage the best possible future of children can be. When there is an economic crisis, many programs must be held so that they can how to fight for themselves and, and efficiently. ठीक है, आ जाओ। तो अब बात करते हैं, देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है। पहला देखो, in terms of education children must receive proper care and schooling. तो बेटा क्या होना चाहिए, proper care, guidance, dress, food या हेल्प। देखो अगर हम बात करें प्रॉपर केयर की जरूरत हो तो केयर में क्या आ गया कि ड्रेस, फूड, हेल्प आ गया। स्कूलिंग में स्कूल आ गया, तो बीच में क्या बचा, गाइडेंस। साथ के साथ गाइडेंस की भी जरूरत पड़ेगी, तो ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है by child marriage the best possible future of children can be. बेटा बाय वायोलेटिंग, अलाउइंग या इग्नोरिंग या आउटलॉइंग। ठीक है, अब क्या होगा, चाइल्ड मैरिज को क्या करा जाएगा, वायलेट करा जाएगा, अलाउ कर दिया जाएगा, करो भाई, इग्नोर कर दिया जाएगा, आउटलॉ। तो outlaw will be the correct answer, मतलब इसको आउटलॉ कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, एबोलिश कर दिया गया। तो आप कह सकते हैं कि आपने कहा क्या कि बाई एबोलिशिंग या फिर uh, जो था हमारा outlawing child marriage, the best possible future of children can be, can be क्या हो सकता है, इनविजनड होगा, नेविगेटेड होगा, अवेटेड होगा, शेड्यूल होगा। ठीक है, तो वो इनविजनड किया जा सकता है, देखा जा सकता है। ठीक है, एक करेक्ट आंसर होगा इनविजनड। ठीक है, आंसर होगा कैन बी इनविजनड। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट हमने कहा when there is an economic crisis many programs must be held so that they can, बेटा लर्न होगा। अब जब हमने कहा कि when there is an economic crisis so many programs must be held so that they can, वो क्या करेंगे, सीखेंगे, प्लान करेंगे, एजुकेट करेंगे, टीच करेंगे। तो भाई बच्चे हैं तो सीखेंगे, सीख पाएंगे उस तरीके से, तो learn will be the correct answer है कि लर्न होगा बेटा, वो सीख लेंगे जो चीज़ें आप सिखाना उन्हें चाहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। लास्ट क्वेश्चन कहता है यहाँ पे कि when there is an economic crisis many programs must be held so that they can learn how to fight for themselves. और बेटा कैसे, and efficiently. Efficiently positive word है, पॉजिटिव निकालो, एलोक्वेंटली होगा, इफेक्टिवली होगा, एब्रप्टली होगा, इफेक्टिवली। तो बेटा इफेक्टिवली होगा क्योंकि तो एडवर्ब है, ठीक है, वो सॉरी ए से बना है, वो ई वाला होगा, प्रभावशाली। ठीक है, करेक्ट आंसर बी होगा। तो भाई ये था आपका मॉक टेस्ट। अब आपको करना क्या है वो सुन लो।
आपको पूरे 25 क्वेश्चंस को कैलकुलेट करना है, ये समझना है कि कितने क्वेश्चंस आपके बिल्कुल सही हैं, कितने क्वेश्चन डाउटफुल थे और कितने क्वेश्चन गलत थे, ठीक है। तीन कैटेगरी में हमेशा अपना कैलकुलेशन किया करूँ। जो आपको आता है वो हमेशा के लिए आता है, उसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जो नहीं आता उसको सीखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये Embibe की एप्लीकेशन इसे इंस्टॉल कर लेंगे। You will get many more papers here, multiple questions are here, so you can practice from here guys, okay. और साथ के साथ join your Telegram channel, so you will get PDFs here. तो मिलते हैं भाई एक और नेक्स्ट मॉक टेस्ट के साथ। Till then take care, bye bye, जय हिंद साथियों।
Keep imbibing. We believe in you.